नमस्कार दोस्तों, Bike Repairing चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जो फ़िल्टर होता है उसका क्या पता चले कि वो गंदा हो चुका है या ख़राब हो चुका है। दोस्तों देखिए, ये गंदा फ़िल्टर है जो कि ख़राब हो चुका है प्रॉपरली, और ये किस चीज़ से बना हुआ होता है, इसमें क्या होता है, वो सभी हम लोग आज आप लोगों को बताएंगे। और ये अच्छा वाला फ़िल्टर है जो एकदम नया है, न्यू ब्रांड फ़िल्टर है, आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों इसमें जो ख़राब वाली बात होती है, इसमें ये कागज़ जो है, इसमें गत्ते जैसा कागज़ होता है और ये प्रॉपरली पूरा जो है वो ख़राब हो चुका होता है। ये एक्चुअली में एक पूरा ही कागज़ है। ये देखिए, अगर हम लोग इसको आप लोगों को दिखाएं तो पास से दिखा देते हैं। ये देखिए पूरा जो है वो गंदा हो चुका है। इसमें जैसा कि हमारा जो कपड़ा होता है, अगर उसमें से हम लोग कोई ऑयल को छानना चाहते हैं तो क्या होता है कि एक्चुअल में वो छन जाता है, लेकिन अगर हम लोग उसी कपड़े पर कोई पेंट कर देते हैं तो वो जो ऑयल है वो छनने में प्रॉब्लम होती है या नहीं छनता है। तो वैसा ही होता है कि इस पर ऑयल आ जाता है। क्या होता है कि यहाँ से ऑयल आता है, इंजन ऑयल जो होता है वो यहाँ से इंजन ऑयल आता है और छन कर बाहर निकलता है। तो इस गत्ते से होकर बाहर निकलता है और जो अशुद्धियाँ होती हैं वो गत्ते के अंदर ही रह जाती है। कागज़ इसलिए काम में लिया जाता है ताकि बहुत इंजन जो है वो बहुत रेयर कंडीशन में ख़राब हो सके। तो ये बहुत कम अशुद्धियाँ बाहर निकालता है और जो अशुद्धियाँ होती हैं वो सारी की सारी अंदर ही रह जाती हैं, इसके अंदर ही रह जाती हैं। आप लोगों की देख सकते हैं आप लोग, मैंने इस कागज़ को निकाला है और ये कागज़ जो होता है पूरा का पूरा एक ही कागज़ होता है, ऐसा नहीं है कि इसमें जॉइंट्स हैं कहीं। देखिए ये एक ही कागज़ है, पूरा गत्ता जो है वो एक ही गत्ता है। तो ये कागज़ जो है जब पूरा गंदा हो जाता है, छनने के लिए इसमें कुछ बाकी नहीं रहता और ऑयल बाहर निकलने लगता है, छनता नहीं है, तब इसका मतलब ये होता है कि ये पूरा प्रॉपरली ख़राब हो चुका है, इसको हम लोगों को रिप्लेस कर देना चाहिए। और अक्सर तो यही होता है कि जब भी बाइक की सर्विस होती है तब ये जो है वो चेंज कर दिया जाता है, क्योंकि ऐसा होता ही है कि यहाँ से जब ऑयल आता है, जब वो छन कर बाहर निकलता है तो गंदगी जो है वो यहीं पर छोड़ देते हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि आप लोग जो इन ऑयल जो है, इंजन ऑयल जो है वो अच्छा काम में लें ताकि उसमें अशुद्धियाँ कम हो। अगर अशुद्धियाँ कम होंगी तो अब ये आसानी से जो ऑयल बाहर निकालेगा वो अच्छा ही निकालेगा, ठीक है। तो इसको अच्छा का ऑयल अच्छा काम में लें और ये जो है आप लोग चेंज करवाते रहें ताकि आप लोगों का इंजन जो है वो ख़राब ना हो। तो ये गंदा है, यहाँ से ऑयल आता है और यहाँ से छनकर बाहर निकलता है, तो ये गंदा हो चुका है। और मैंने जैसा कहा कि ये पूरा एक ही गत्ता है और हल्का कागज़ है, यहाँ से बाहर निकलता, देखिए पूरा का पूरा डैमेज हो चुका है, पूरा ख़राब हो चुका है, पूरा कवर इसने गंदगी ने कर लिया है इसको। और ये अच्छा वाला है जो आप लोग आसानी से देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये है और ये यहाँ से आता है, ये यहाँ पर वॉशर के रूप में रबड़ लगा हुआ है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।